टॉइलिट फ्लश करते समय बिना लिड यानि धकन लगाय फ्लश करना खतरनाक साबित हो सकता है University of Colorado Boulder के रिसेर्चर्स ने हाल ही में एक स्टडी की जिसमें बताया गया कि जब आप लिड खुली होने पर फ्लश करते हैं तो क्या होता है वग्यानिक जौन क्रिमालडी के अनुसार हर बार जब आप टॉइलिट फ्लश करते हैं तो ये पानी की छोटी-छोटी बूंदों को छोड़ता है जिसे एरोसोल प्ल्यूम्स कहा जाता है ये बूंदे human waste से रोग जनकों कुफला सकती हैं और पब्लिक टॉइलिट में ऐसा करने से लोग संक्रामक रोगों के संपर्क में आ सकते हैं इस स्टडी को करते समय लेजर का इस्तिमाल ये जाचनी के लिए किया गया कि ये कंड कितनी तेजी से चलते हैं और कितनी देड तक हवा में रहते हैं इसलिए अगली बार जब भी आप टॉइलिट जाएं तो फलश करने से पहले उसे धकना न भूले